हाई अब्रीवन दिस इस अमित कुमार आज का वीडियो उन सभी लोगों के लिए है जो यूट्यूब में वीडियो अप्लोड करके धेर सारा पैसा कमाना चाहते हैं यह सच है कि बहुत सारे लोग लाखो रुपिया यूट्यूब से मंतली कमाते हैं और अगर आप भी चाहते हैं कि आप यूट्यूब से पैसा कमा सके और वीडियो अप्लोड करें अच्छे अच्छे तो इस वीडियो में मैं भी आपको बताऊंगा कि यूट्यूब का कौन criteria है जिसे आपको fulfill करना होगा अपने channel को monetize करने के लिए ताकि आप इससे धेर सारा पैसा कमा सकते हैं इसमें मैं आपको ये भी बताऊंगा कि अगर आप first time YouTube में हैं आपको ये भी नहीं पता है कि channel कैसे create करते हैं और channel का कैसे नाम रख सकते हैं तो वो भी मैं अभी आपको इस वीडियो में बताऊंगा इसके लिए बहुत जरूरी है कि आपके पास खुद का बहुत ही अच्छा concept हो किसी field के बारे में और उसके बाद अगर आप इस platform में आते हैं तो आपको success जरूर मिलेगा तो चलिए सुरू करते हैं YouTube से पैसा कमाने के लिए ये बहुत जरूरी है कि आपका channel monetize होना चाहिए तो ये जान जाएए कि आपका channel कब monetize होगा इसके लिए जो criteria set किया गया है YouTube के दुवारा वो है सबसे पहली बात कि आपके पास 1000 subscriber anyhow होना चाहिए साथ में 4000 watch hours 4000 watch hours से मतलब है कि जब आप videos upload करते हैं तो लोग उसे तुरंट देख देखकर हटा ना दे मतलब आपका video ऐसा हीट होना चाहिए कि लोग उसे ज़्यादा देर देखें जिसके कारण आप जल से जल 4000 घंटा complete कर ले इसके लिए आपको एक साल का समय दिया जा रहा है एक साल के अंदर ये दोनो criteria जो है आपको fulfill कर लेना है 1000 subscribers and 4000 watch hours उसके बाद ही आपका channel monetize होगा और उसके बाद जो ads आएगा आपके videos पर उससे आप पैसा earn करना चालू कर देंगे मैं आपको एक और बात समझाना चाहूंगा आप लोग में से ऐसे बहुत से लोग होंगे जो confused होंगे कि पैसा कैसे मिलता है बहुत लोग सोचते हैं कि subscribe करने से पैसा मिलता है बहुत लोग सोचते है like करने से पैसा मिलता है तो मैं आपको बता दू कि subscribe करने से कोई पैसा नहीं मिलता है like करने से भी पैसा नहीं मिलता है पैसा सिर्ख मिलता है आपका video view होना चाहिए और उस video में ads आना चाहिए और ads जो लोगों को दिखता है उसी का पैसा आपको मिलेगा अभी 1 June 2021 से ऐसा भी हो रहा है कि कुछ channel जो 1000 subscribers complete नहीं किये है उनके channel में भी ads आ रहा है तो इसका ये मतलब नहीं है कि आपको उसका पैसा मिलेगा YouTube ने अपना एक नियम जारी किया है इस बार 1 June 2021 के बाद से कि उस पर भी ads आएंगे जो channel monetize नहीं किये गया है और उसका जो पैसा बनीगा फिल कर लेंगे 1000 subscribers 4000 watch hours और जब ये पूरी तरह से complete हो जाएगा उसके बाद जो भी ads आते रहेंगे आपके videos पर उसका पैसा आपको मिलेगा तो I hope कि आपको ये concept समझ में आ रहा है पैसा like या subscribe से नहीं मिलता है पैसा views पर होता है कितने लोग आपका videos देख रहे हैं और उसमें कितना ads आ रहा है और ads को देखा जा रहा है उसका ही पैसा आपको मिलेगा अब मैं आपको बता रहा हूँ कि आप channel कैसे create करेंगे वीडियो को कैसे upload करेंगे ठीक है आप मेंसे जो लोग computer में करना सीखना चाहते हैं तो comment box पर आगर लिख दीजेगा मैं उसके लिए Alex video बना दूँगा ज़्यादा तर लोग mobile का उप्योग करते हैं इसलिए अभी मैं mobile से कैसे होगा वो बता रहा हूँ ठीक है तो YouTube का app खोलिए खोलने के बाद सबसे उपर में right side में देखिएगा एक छोटा सा icon दिखेगा उस पर touch करिए आप इस page पर आएंगे यहाँ पर लिखा हुआ है manage your google account यहाँ पर touch करिए यह page आपके सामने आएगा मैं यहाँ एक चीज आओर आपको बताना चाहूँगा और उसे submit कर पा रहे है तो इसका मतलब है कि आपका channel create हो चुका है बहुत बार क्या होता है कि नया android phone में बहुत से लोग जब first time comment करते हैं तो जिस email id से वह already logged in है और वह जब first time comment को लिखते हैं तो वहाँ पर create account करके option आता है जिस पर touch कर देने के बाद YouTube account create हो जाता है तो जो भी आप Gmail id से आप account को create किये हैं वो यहाँ पर soak करेगा ठीक है तो यहाँ पर जो Gmail account soak कर रहा है तो इसका मतलब आप समझ जाए कि इसी से आपका YouTube account बन चुका है तो इसे आप continue रखना चाहते हैं तो रख सकते हैं अगर नहीं भी रखना चाहते हैं कोई नया account बनाना चाहते है YouTube के लिए तो उसके लिए आप यहाँ पर touch करिए आपके सामने यह छोटा सा चार्ट खुल जाएगा यहाँ पर add another account का एक option दिख रहा है यहाँ पर touch करिए उसके बाद आप इस page पर आएंगे सबसे नीचे में left side में देखिए create account का एक option दिख रहा है यहाँ पर touch करिएगा और यहाँ touch करके आप कोई भी नया YouTube account बना सकते हैं मैं इसलिए नहीं बना रहा हूँ क्योंकि मेरा already बना हुआ है तो आप यहाँ पर touch करके अपना बना लिजेगा अगर आपको फिर भी कोई दिकत हो तो comment box पर आकर पुछ सकते हैं ठीक है जब यह account बन जाए तो फिर आपको वीडियो upload करना है कैसे करेंगे YouTube app का home page पर आ जाएए यहाँ पर नीचे में plus का एक sign दिख रहा है यहाँ पर touch करिए और आपको यहाँ पर option मिल जाएगा upload a video यहाँ पर touch करके किसी भी video को upload कर सकते है जो आपके phone में है अब मैं यह बताता हूँ कि अपने channel का आप नाम कैसे change करेंगे password कैसे change कर सकते है या फिर जो logo आपको डालने का मन्द है आपके channel के लिए वो आप कहां से डालेंगे देखिए आप फिर से home page पर आ जाएए सबसे उपर में right side में touch करिए फिर से manage your google account में फिर से touch करिए और उसके बाद इस page में आपको home के बगल में personal info का एक option दिख रहा है वहाँ पर touch करिए और यहां से आप वह चीज कर सकते जो भी मैं बूल रहा हूँ आप यहां से लोगों भी change कर सकते हैं यहां से आप अपने channel का नाम रख सकते हैं birthday रख सकते हैं जेंडर भी change कर सकते हैं और जेंडर के नीचे में पासवर्ड है आप वहां से पासवर्ड भी चेंज कर सकते हैं तो आज के लिए बस इतना ही अगर आपको मेरे ये वीडियो अच्छा लगवा तो लाइक सेड़ सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक्स पर वाचिन